हेलो स्टूडेंट्स, मायसेल्फ मेघना मिस। हम स्टैंडर्ड सेवन का जहाँ चाहा वहाँ रहा ये लेसन देख रहे थे। इस लेसन में अब तक हमने देखा था कि ए सबा गांव के जो बच्चे हैं वह कितनी आत्मविश्वास से कहते हैं कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। और हम क्या करने वाले हैं, जो नाला है जहाँ पे बहुत पानी बहता है उस नाले के ऊपर हमें क्या करना है, पुल बांधना है। तो ये विद्यार्थी पुल बांधने के लिए अलग अलग प्रकार से जानकारी हासिल करती है, वैज्ञानिक पुस्तक से भी करते हैं, अंतर्जाल से भी वो जानकारी हासिल करते हैं। यहाँ तक हमने देखा था। इतना ही नहीं तो ए सबा गांव के जो बुजुर्ग लोग हैं, जो अनुभवी है, वो भी इनमें मदद करते हैं। युवाओं की शक्ति यहाँ पे लगती है, यानी युवा लोग और बुजुर्ग लोग इन दोनों मिलकर बच्चों को सहायता करते हैं। ईंटें लाई जाती है, सीमेंट लाया जाता है, रेत लाई जाती है, ये सब मिलकर अभी क्या करते हैं, पुल बांधने की तैयारी करते हैं। तो अब हम आगे देखते हैं कि क्या हुआ था। <clears throat> अंतः आनंद आनंद की वह सुबह भी आ गई। वर्षों की कठिनाई दूर हुई दूर हुई, यानी वर्षों की कठिनाई, यानी कि लास्ट मोमेंट में अभी क्या हुआ था कि जो नाला था उसके ऊपर क्या बांध दिया था, पुल बांध दिया गया था। केवल पंद्रह दिनों में ग्रामीण और वैद्य ग्रामीणों और विद्यार्थियों के समूह श्रमदान से पुल बनकर तैयार हो चुका था। पूरे गांव के लिए यह अनुभव अद्भुत उपलब्धि थी, यानी पूरे गांव के लिए ये जो थी ये बहुत उत्साही और आनंदमय वातावरण था। क्या हुआ था कि अभी उस जो वो जो नाला बह रहा था पानी से, उस नाले की वजह से क्या हो जाता था, बच्चों को स्कूल जाना इम्पॉसिबल हो रहा था। अभी उस नाले के ऊपर उन्होंने क्या किया था, पुल बांध बांध दिया था। पूरे गांव के लिए यह अद्भुत उपलब्धि थी। सभी ने एकता, संगठन और श्रमदान का महत्व भी समझाया था। क्या हो गया था यहाँ पे, छोटे बच्चों का आत्मविश्वास, अनुभवी बुजुर्ग और युवाओं की श्रम, इन सब मिला के यहाँ पे ये पुल बांधा गया था। बरसात में इस बार भी नाले में पानी भरा था, पर विद्यार्थी हंसते खेलते पुल पुल से पाठशाला की राह जाने लगे। पुल भी विद्यार्थियों के हौसले को दाद देता, मानो मन ही मन में कह रहा था, जहाँ चाहा वहाँ रहा। जूही ने अपने बड़े भाई की सहायता से पुल के उद्घाटन का वृत्तांत बनाया और संगणक की सहायता से शिक्षा निरीक्षक के सामने प्रस्तुत किया। <clears throat> जूही ने क्या किया था, अपने जो बड़े भाई हैं उनकी सहायता से उद्घाटन, यानी जो पुल के उद्घाटन का वृत्तांत वृत्तांत यानी भाषण बोलते हैं ना, वो बनाया था। और संगणक की सहायता से शिक्षा निरीक्षक के सामने उसने क्या किया था? प्रस्तुत किया था। यानी वहाँ पे उसने अपना वो भाषण मांडा था। इस तरह से बच्चों, एक ही बात बोलती हूँ, जब भी हमको कुछ भी कठिनाई आई तो उसमें डगमगाना नहीं है, कभी डरना नहीं है। जहाँ चाह वहाँ राह, यानी कि हौसले से, आत्मविश्वास से जो भी काम करोगे उसमें हमें क्या होती है, सफलता ज़रूर मिलती है। अब देखते हैं क्वेश्चन आंसर, मैं अभी आपको सेंड करती हूँ। Okay, bye bye.